नमस्कार मित्रों, SGKG studies and SGKG 2.22 YouTube channel पर आप सभी का पुनः हार्दिक अभिनंदन है। इससे पहले हम देख चुके हैं मोबाइल का जितना बेनिफिट है, मोबाइल का जितना लाभ है, कहीं उससे ज़्यादा मोबाइल के नुकसान है। मोबाइल न सिर्फ हमारे शरीर में रोग पैदा कर रहा है, अपितु हमारे मन पर भी उसका अति दुष्प्रभाव पड़ रहा है। मोबाइल में जो 24 घंटे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव निकलते रहते हैं, उनसे हमारा न्यूरो सिस्टम बहुत ही ज़्यादा अफेक्टेड हो रहा है और हम सब हॉस्पिटल की तरफ भागते जा रहे हैं। हम अपने आप को जितना डेवलप करते जा रहे हैं, उतना ही हमारे अंदर बीमारियां डेवलप होते जा रही हैं। आवश्यकता इस बात की है कि मोबाइल को हम कम से कम यूज करें। मोबाइल के यूज को रोका तो नहीं जा सकता, कम से कम यूज करें। जब यूज नहीं करें तो उसको अपने से कम से कम तीन फीट की दूरी पर रखें। और सबसे बड़ी सावधानी ये है कि पाँच वर्ष से नीचे के बच्चों के अगल-बगल में मोबाइल नहीं होनी चाहिए। उनको देने की और यूज करने की तो बात ही अलग है। पाँच वर्ष से नीचे के जो बच्चे होते हैं उनका न्यूरो सिस्टम अत्यंत कोमल होता है और मोबाइल की जो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, रेडिएशन है, वो उन पर कुछ ज़्यादा ही दुष्प्रभाव डालती है। ऐसा देखा गया है कि ज़्यादा देर तक स्क्रीन देखने से, अंधेरे में स्मार्टफोन चलाने से आंखों की रोशनी जा रही है, व्यक्ति अंधे हो रहे हैं। आइए जानते हैं कैसे ये प्रभाव डाल रहा है आंखों पर और इसके बचाव के उपाय क्या-क्या हो सकते हैं। देखिए, एक स्टडी के मुताबिक ऐसा कहना है कि भारत में 2030 तक लगभग साढ़े सत्ताईस करोड़ लोगों को ड्राई आई डिजीज़ हो सकती है। ड्राई आई डिजीज़ मीन्स आंख जो है सूखा सूखा सा लगता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं रात में फ़ोन चलाने से जाती है आंखों की रोशनी।
और ये कंप्यूटर विजन सिंड्रोम के लक्षण हैं। क्या-क्या लक्षण हैं? आंखें सूखी हो सकती है, ड्राई आइज, धुंधली दृष्टि हो सकती है, कभी-कभी बिल्कुल ही समझ में नहीं आता दिखाई पड़ रहा है कि नहीं, धुंधला दिखाई पड़ता है। आंख पर जोर देना पड़ता है, कभी-कभी सिर दर्द भी होने लगते हैं और गर्दन और कंधे में दर्द बढ़ने लगती है। ये जो है कंप्यूटर विजन सिंड्रोम के लक्षण है। कहीं ये लक्षण आप में तो नहीं है, कहीं कंप्यूटर ने अपने दुष्प्रभाव को आप पर प्रभावित तो नहीं कर दिया है। चेक करने की बात है। अब हाल ही में एक, एक न्यूज़ आई है। न्यूज़ ये है कि हैदराबाद की महिला की आंखों की रोशनी चली गई। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार मोबाइल की वजह से आंखों की रोशनी जाने का यह अपने आप में अनोखा मामला है। हैदराबाद में रहने वाली 30 वर्षीय महिला इस हादसे का शिकार बनी है। 30 वर्ष जो होता है मैच्योर्ड एज होता है। 30 वर्ष जो होता है, 30 वर्ष से लेकर के आप यूँ कह लें कि 25 वर्ष से 40 वर्ष की जो आयु होती है उसमें व्यक्ति सबसे मजबूत होता है और उस उम्र में आंखें चली गई हैं। महिला को घंटों फोन चलाने की आदत थी। बस समस्या यही है कि वे महिला जो हैं घंटों फोन चलाया करती थी, अंधेरे में रोशनी तेज कर इसका प्रयोग अधिक करती थी। इसकी वजह से उसे करीब 18 महीने तक अंधेपन से जूझना पड़ा। डॉक्टर्स का बहुत बहुत शुक्रिया है, बहुत बहुत धन्यवाद है, शायद उनकी कुछ रोशनी वापस ला पाए हैं 18 महीने बाद। सो क्या है इसमें, एक तो लंबे समय तक वो फ़ोन चलाती थी और दूसरी रात के अंधेरे में फ़ोन यूज करती थी, स्मार्टफोन यूज करती थी। ये डबल डेंजर वाला काम हो गया। भूल करके भी अगर ज़रूरत पड़ भी गई रात में मोबाइल देखने की, पूरी लाइट में उसको देखना है, भूल करके भी अंधेरे में मोबाइल को यूज नहीं करना है। ब्लैंकेट ओढ़ लिए, जो भी ओढ़ना है ओढ़ लिए, उसके भीतर अंधेरे में मोबाइल चला रहे हैं, स्टॉप it. Light off कर दिए और मोबाइल यूज कर रहे हैं, प्लीज़ स्टॉप इट. अगर आ रात में ज़रूरत पड़े तो आपको लाइट ऑन करके एडिक्वेट लाइट में ही उसको देखना है, उसकी ब्राइटनेस कम करके देखना है और लंबे समय तक तो बिल्कुल ही नहीं देखना है। स्मार्टफोन विजन सिंड्रोम से हो गई थी वो पीड़ित। आपको हमने दिखाया था इससे पहले फोटो, स्मार्टफोन विजन सिंड्रोम। ये, ये देखिए, ये, ये कंप्यूटर विजन सिंड्रोम है, वो स्मार्टफोन विजन सिंड्रोम है और ये इनके लक्षण हैं।
सो, महिला का उपचार कर रहे डॉक्टर ने सोशल मीडिया पर बताया कि महिला को देखने में स्पॉट्स, तेज रोशनी के फ्लैशेस, जिगजैग लाइनें और किसी चीज पर फोकस न कर पाने की समस्या होने लगी थी। सोच लीजिए क्या क्या समस्या हो गई थी। जांच की तो पाया कि महिला स्मार्टफोन विजन सिंड्रोम नामक बीमारी से पीड़ित हो गई थी। जान लीजिए क्या होता है स्मार्टफोन विजन सिंड्रोम। डॉक्टर ने बताया कि स्मार्टफोन विजन डिसऑर्डर तब पैदा होता है जब आप डिजिटल स्क्रीन का लंबे समय तक प्रयोग कर रहे हो। इसमें देखने की क्षमता बुरी तरह से प्रभावित होती है। आंखों में मौजूद देखने वाला तंत्र धीरे-धीरे काम करना बंद कर देता है। रात के अंधेरे में इसका प्रयोग करना अधिक खतरनाक हो सकता है। मोबाइल फोन, टैबलेट का प्रयोग करने वाले लोगों में यह समस्या अधिक पाई गई है। सो होशियार हो जाइए, यह इकलौता मामला नहीं है। हैदराबाद के आई इंस्टीट्यूट के शोधकर्ताओं की एक स्टडी में दावा किया गया है कि 2030 तक भारत में ड्राई आई डिजीज के लगभग साढ़े सत्ताईस करोड़ मामले देखने को मिल सकते हैं। इस बीमारी का सबसे बड़ा कारण कंप्यूटर या स्मार्टफोन जैसी स्क्रीन का काफ़ी देर तक इस्तेमाल है। एक शोध के मुताबिक अगर आंखों में पहले से कोई बीमारी हो, आंखों में अगर पहले से कोई बीमारी हो तो कंप्यूटर विजन सिंड्रोम होने का खतरा साढ़े तीन गुना तक बढ़ जाता है। हमने आपको इससे पहले वाले भी वीडियो में बताया था कि हमारे शरीर में अनेक प्रकार के बीमारी जो हैं सुसुप्तावस्था में है, छुपे हुए हैं, उनकी इंटेंसिटी कम है, उनको मौका मिल जाता है, उनको एक ट्रिगर मिल जाता है, एक्टिवेट हो जाते हैं अगर हम कोई भी मोबाइल वाला काम करते हैं। मोबाइल से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव निकलते हैं, रेडिएशन निकलता है और ये बहुत ही डेंजरस होते हैं और ये हमारे अंदर जो सुसुप्तावस्था में जो बीमारियां हैं उनको एक्टिवेट कर देते हैं। जो बीमारियां एक परसेंट है उसको साढ़े तीन परसेंट तक बढ़ा देते हैं, जो बीमारी दस परसेंट तक है उसको पैंतीस परसेंट तक बढ़ा देते हैं। तो इस तरीके से हमारा शरीर जो है बीमारियों का घर बन जाता है। इसलिए आपसे पुनः निवेदन है, आप कंप्यूटर यूज करें, आप मोबाइल भी यूज करें, स्मार्टफोन भी यूज करें, लिमिटेड यूज करना है।
एक एक घंटे का गैप कम से कम दे दीजिए, नहीं तो दो दो घंटे का गैप दीजिए। फास्टिंग करते हैं ना, एकादशी की फास्टिंग, तो उसी तरीके से मोबाइल फास्टिंग दो दो घंटे का तो कर सकते हैं। और रात में 10 बजे से लेकर के सुबह के 5 या 6 बजे तक, रात में 10 बजे से लेकर सुबह में 5 या 6 बजे तक, जब तक कि अधिक आवश्यकता ना हो, स्विच ऑफ कर दीजिए मोबाइल को। घर में ऐसा भी हो सकता है कि 4-5 मोबाइल हो, एक मोबाइल को ऑन करके कहीं दूर रख दीजिए और बाकी मोबाइल स्विच ऑफ कर दीजिए। भगवान न करे इमरजेंसी में एक काम आ जाएगा। तो इसलिए एक रूटीन बना लीजिए कि रात में 10 बजे चाहे 11 बजे मुझे मोबाइल बंद कर देना है। 7 घंटे तक हम सोए रहेंगे, 7 घंटे तक हमारी मोबाइल स्विच ऑफ रहेगी। 7 घंटे तक, कम से कम 7 घंटे तक ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, ये जो रेडिएशन है, उससे हम दूरी बनाए रखें तो हमारा स्वास्थ्य इतनी खराबी से नहीं गुजरेगा। हैदराबाद के न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर सुधीर कुमार के मुताबिक कई मामलों में देखने में आया है कि स्मार्टफोन का देर तक इस्तेमाल या अंधेरे में स्मार्टफोन चलाने की आदत लोगों को अंधेपन के स्तर तक ले जाती है। स्मार्टफोन का स्पेक्ट्रल पीक छोटी वेवलेंथ वाली ब्लू विजिबल लाइट की तरह होता है। यह रेटिना को अत्यधिक नुकसान पहुंचाता है। कई शोधों से स्पष्ट हो चुका है कि फ़ोन से निकलने वाली नीली रोशनी, आपने ऑब्जर्व किया होगा ब्लू कलर की लाइट निकलती है फ़ोन से, तो वो फ़ोन से निकलने वाली नीली रोशनी आंखों के लिए बहुत ही डेंजरस होती है। रेटिना को नुकसान पहुंचाने पर धुंधला दिखने लगता है। इसके बाद भी अगर आप अंधेरे में काफ़ी देर तक स्मार्टफोन का इस्तेमाल करते हैं तो आंखों को ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान पहुंचता है, ये अंधेपन की तरफ भी ले जा सकता है, इसलिए होशियार। ये देखिए क्या होता है कंप्यूटर विजन सिंड्रोम। कंप्यूटर या स्क्रीन के ज़्यादा इस्तेमाल होने से आंखों की समस्या कंप्यूटर विजन सिंड्रोम कहलाती है। इसमें आंखों पर काफ़ी अधिक दबाव पड़ता है। अनुसंधान से पता चलता है कि कंप्यूटर स्क्रीन पर काम करने वाले 50% और 90% लोगों में कम से कम आंखों की बीमारी के कुछ लक्षण तो होते ही हैं। इसके कई कारण हो सकते हैं। बहुत कम रोशनी में स्क्रीन पर ज़्यादा देर तक काम करना पहला कारण। कम रोशनी में, कम लाइट में कंप्यूटर स्क्रीन पर, चाहे लैपटॉप पर, चाहे टैब पर, चाहे मोबाइल स्मार्टफोन पर अधिक देर तक काम करना। दूसरी चीज़, स्क्रीन की ब्राइटनेस ज़्यादा होना। स्क्रीन की ब्राइटनेस जितनी ज़्यादा होगी वो आंखों पर उतनी प्रभाव डालेगी। और तीसरी चीज़, फ़ोन या कंप्यूटर के इस्तेमाल के समय आपकी ख़राब बैठने की मुद्रा। कई बार लेट करके भी हम स्मार्टफोन यूज करते हैं, बिल्कुल नहीं करना है। बैठने की मुद्रा भी हमारे शरीर को धीरे धीरे खराब करते जा रही है। सो ये है कंप्यूटर विजन सिंड्रोम, ये है स्मार्टफोन विजन सिंड्रोम के लक्षण। इंडियन जर्नल ऑफ ऑप्थेल्मोलॉजी की एक report, ophthalmology means eye eye doctor eye treatment से रिलेटेड, की एक रिपोर्ट के मुताबिक ऑनलाइन क्लास करने के लिए लगभग इकसठ परसेंट इकसठ परसेंट बच्चे स्मार्टफोन का इस्तेमाल करते हैं। ऑनलाइन क्लास तो होता ही है स्मार्टफोन से। वहीं बुजुर्ग लोग इंटरनेट ब्राउज करने के लिए लैपटॉप या डेस्कटॉप का इस्तेमाल पसंद करते हैं। कई मामलों में यह भी देखा गया है कि कुछ लोग अपना काम करने के लिए एक साथ कई स्क्रीन का इस्तेमाल करते हैं। इंसान की आंखों में कन कन्वेक्स लेंस पाया जाता है। ये जो फिजिक्स पढ़ने वाले पढ़ने वाले बच्चे हैं उनको पता है कनकेव और कन्वेक्स लेंस क्या होता है, उत्तल और अवतल लेंस क्या होता है। सो हमारे आंखों में कन्वेक्स लेंस पाया जाता है, बाहर निकली होती है। रिपोर्ट के मुताबिक कंप्यूटर का इस्तेमाल करने वाले 50 प्रतिशत से अधिक लोगों में डिजिटल आई डिजीज के लक्षण देखे गए हैं। वहीं बच्चों में ये संख्या 17 से 20 प्रतिशत तक पाई गई है। बहुत डेंजरस सिचुएशन है। चंडीगढ़ स्थित PGI MER advance eye centre के प्रोफेसर डॉक्टर सुरिंदर पांडव कहते हैं, स्मार्टफोन और कंप्यूटर का इस्तेमाल बढ़ने से लोगों में आंखों की बीमारियां भी बढ़ रही है। दरअसल जब हम ज़्यादा देर तक फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं या कंप्यूटर चलाते हैं तो आंखों पर दबाव पड़ता है। हम काफ़ी देर तक बिना पल के झपकाए स्क्रीन को देखते रहते हैं। इससे आंखों में तनाव बढ़ जाता है और बीमारी का खतरा बढ़ जाता है। लेकिन किसी व्यक्ति की आंखों में पहले से ही कोई बीमारी है तो उसके लिए ये खतरा और बढ़ जाता है। पर्याप्त रोशनी में और सही पोस्चर के साथ अगर आप स्क्रीन का इस्तेमाल करते हैं तो आप अपनी आंखों को बीमारी से शायद बचा सकते हैं। स्क्रीन का इस्तेमाल करते समय बीच-बीच में ब्रेक लेना अति आवश्यक है। बीच-बीच में ब्रेक लेना बहुत ज़रूरी है।
कंप्यूटर विजन सिंड्रोम से कैसे बचा जा सकता है? प्रश्न तो ये है कि समस्या तो है, समस्या का कुछ तो समाधान होगा, कोई तो ऐसा तरीका होगा जिससे इस कंप्यूटर विजन सिंड्रोम से बचा जा सके। है जी, है। अपने कंप्यूटर की स्क्रीन को 20 से 26 इंच की दूरी पर रखें। होता है ना, एकदम चिपका करके आंखों में नहीं रखना है। अपना जो कंप्यूटर स्क्रीन है उसको 20 से 26 इंच की दूरी पर रखना है। कहने का मतलब कि 50 से पैंसठ, 50 से 65 सेंटीमीटर दूर रखना है। स्क्रीन पर देख, दिखने वाले शब्दों का साइज सामान्य तौर पर पढ़े जाने वाले शब्दों से 3 गुना रखें। सो क्या करना है, उसका जो व्यू है, व्यू थोड़ा सा बढ़ा देना है, सो that आंख पर जोर न देना पड़े। जो भी फॉन्ट आपको छोटे दिख रहे हैं, फॉन्ट बढ़ाने की भी कई बार ज़रूरत नहीं पड़ती, केवल स्क्रॉल बार से चाहे वो माउस से ही व्यू का परसेंटेज बढ़ जाता है। सो व्यू का परसेंटेज बढ़ाना है सो that वो बड़ा बड़ा दिखे, छोटा छोटा दिखेगा तो हमारी आंखों को जोर लगाना पड़ेगा उसको पढ़ने के लिए। तीसरा तरीका क्या है, मॉनिटर अपनी आंखों के स्तर से नीचे रखें। ठीक है जी, मॉनिटर जो होना चाहिए अपनी आंखों के स्तर से नीचे रहनी चाहिए। चौथा क्या है, कंप्यूटर की स्क्रीन को 10 से 20 डिग्री के एंगल पर रखें। कंप्यूटर के स्क्रीन को 10 से 20 डिग्री के एंगल पर रखना है, थोड़ा सा अंदाजा करेंगे हो जाएगा। और पांचवा जो उपाय है, स्क्रीन की ब्राइटनेस और कंट्रास्ट को ऐसे रखें कि आंखों पर ज़्यादा जोर ना पड़े। ये अति आवश्यक है, चाहे टीवी हो, चाहे मोबाइल हो, स्मार्टफोन हो, कंप्यूटर हो, लैपटॉप हो, टैब हो, ये जितने इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हैं जिनसे लाइट निकलती है, उनके ब्राइटनेस को और कंट्रास्ट को एकदम नॉर्मल रखना है। बहुत हाई नहीं रखना है और बहुत डिम भी नहीं रखना है। बहुत डिम रखेंगे तब भी पढ़ने में समस्या होगी और बहुत ब्राइट रखेंगे तो आंखों पर वो अत्यधिक दुष्प्रभाव डालता है। सो इन पांच उपायों से कुछ हद तक बचा जा सकता है। आई हॉस्पिटल रायपुर के आई स्पेशलिस्ट कहते हैं कि स्क्रीन का इस्तेमाल बढ़ने के साथ ही कंप्यूटर विजन सिंड्रोम के मामले में भी तेज़ी से वृद्धि आ रही है। हम एक मिनट में कम से कम 12 बार पलक झपकाते हैं।
सो नेचुरली एक मिनट में बारह बार हमारे पलक झपकने चाहिए। लगभग हर पाँच सेकेंड पर एक बार पलक झपकने चाहिए। लेकिन जब हम स्मार्टफोन या स्क्रीन का इस्तेमाल करते हैं तो एक मिनट में पलक झपकने की गति या तो एक बार हो जाती है, नहीं तो दो बार हो जाती है। आप ऑब्जर्व करके देख लीजिए। सीरियसली बैठ करके कोई कुछ पढ़ने लगी है, कुछ देखने लगी है, कुछ मूवी देखने लगी है, कुछ वीडियो देखने लगी है, आप देखेंगे कि आप पलक झपका ही नहीं रहे, टकटकी लगा करके उसको देख रहे हैं, क्यूरिसिटी बढ़ गई है, इसके बाद क्या होने वाला है, ये क्या होने वाला है, देखते रहिए भाई। तो इससे क्या होता है, पलक झपकने की गति जो होती है वो एक या दो बार हो जाती है, जो बारह बार होनी चाहिए। पलक झपकने से क्या होता है, हमारी जो आई बॉल्स हैं वो भीगते रहते हैं, ड्राई नहीं होते हैं। हम ज़्यादा फोकस होकर के स्क्रीन देखते हैं, इससे आंखों को नुकसान पहुंचता है। आंखें भीगती रहेंगी तो मिला जुला करके ठीक से काम करेंगी, और नहीं तो अगर आंखें भीग नहीं रही है तो ड्राई आई तो अपने आप में ही एक समस्या है। क्लिनिकल ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट कहते हैं कि आंखें शरीर का कोमल भाग होती है, ये सबको पता है। आंखें जो होती है शरीर का कोमल भाग होती है। आंखों पर कुछ नुकसान पहुंचना है, कोई चोट आनी है तो सबसे पहले पलकें बंद हो जाती हैं आंखों को नुकसान से बचाने के लिए। लेकिन देखने के लिए तो हमें पलकें खोलना ही पड़ता है ना। सो आ, इनका आंखों का वजन लगभग साढ़े सात ग्राम होता है। आंखों का वजन लगभग साढ़े सात ग्राम होता है। लगातार कंप्यूटर पर काम करने से अनेक लोग कंप्यूटर विजन सिंड्रोम से प्रभावित हो रहे हैं। यह आंखों से संबंधित एक समस्या है जो मुख्य रूप से लैपटॉप और डेस्कटॉप पर देर तक काम करने, टीवी देखने, मोबाइल पर देर रात तक काम करने या गेम खेलने से होता है। जब कोई व्यक्ति लगातार टीवी, मोबाइल, लैपटॉप आदि के स्क्रीन पर देखता है तो वह बिना पलके झपकाए उसकी आंखों पर तनाव बढ़ ही जाता है। बिना पलके झपकाए काम करने से आंखों में पानी आना, जलन होना, आंखों का लाल होना जैसी समस्याएं शुरू हो जाती हैं। इसे नज़रअंदाज करते रहने से ही आप कंप्यूटर विजन सिंड्रोम से ग्रस्त हो जाते हैं। सो अगर आपकी आंखों में पानी आने लगे, जलन होने लगे, आंखें लाल होने लगे, तो ये एक हाई अलर्ट है, सावधान हो जाइए। आपकी आंखें डैमेज हो रही हैं। यहाँ से भी आप अपने आप को कंट्रोल कीजिए, ब्रेक लगाइए।
सो जो कंप्यूटर विजन सिंड्रोम है उसके लक्षण क्या है? आंखें सूखी होने लगती हैं, कभी-कभी दृष्टि धुंधली होने लगती है, आंखों पर जोर पड़ने लगता है, सिर में दर्द महसूस होता है, गर्दन और कंधे में दर्द होने लगते हैं। सो इसे नज़रअंदाज करने से या इलाज समय से न करने से आंखों में सूखापन आ जाता है, ड्राइनेस आ जाती है। इससे आंखों में इन्फेक्शन की आशंका बढ़ जाती है। साथ ही आंखों में corneal abrasion, corneal ulcer, xerophthalmia और आंखों की रोशनी कम होने की समस्या बढ़ जाती है। कंप्यूटर विजन सिंड्रोम से आदमी की निजी जिंदगी पर असर पड़ता है, नज़दीक की नज़र कमज़ोर हो जाती है। आजकल बहुत कम उम्र में ही तीस पैंतीस में ही लोगों के चश्मे लगने लगते हैं। समय से इसका उपचार नहीं कराने से व्यक्ति की नज़र कमज़ोर हो जाती है। कंप्यूटर विजन सिंड्रोम का मुख्य लक्षण आंखों में सूखापन की वजह से धूप में आंखें चौंधियानी लगती है, ऐसा भी होता है। धूप में आंखें बर्दाश्त ही नहीं करती धूप को, क्योंकि कंप्यूटर विजन सिंड्रोम से अफेक्टेड हो गए हैं। धूप में आंखें बर्दाश्त नहीं कर पाती कि आंख खोलें, बंद रखने का मन करता है, ये सब सिस्टम हो जाता है। आइए एक, एक बहुत ही रामबाण उपाय कह लीजिए, ये एक बहुत ही रामबाण उपाय है, ट्वेंटी ट्वेंटी फार्मूला। आपने ट्वेंटी ट्वेंटी I P L तो आपने देख ही लिया है, ट्वेंटी ट्वेंटी को क्रिकेट आजकल चल ही रहा है। सो आइए एक ट्वेंटी ट्वेंटी गेम यहाँ भी खेलते हैं, शायद इससे हमारी आंखों की रोशनी बच जाए, शायद हम समस्याओं के महासागर में डूबने से बच जाएं। क्या है ये ट्वेंटी ट्वेंटी फार्मूला? ट्वेंटी ट्वेंटी रूल ऐसी गतिविधि है जो आपकी आंख को स्क्रीन से होने वाले नुकसान से बचाती है। इस रूल के तहत आपको 20 मिनट स्क्रीन देखना है और उसके बाद से स्क्रीन से नज़र हटा करके 20 सेकेंड के लिए 20 फीट दूर देखना है। मुझे लगता है ये बहुत मुश्किल काम नहीं है। 20 मिनट तक आप स्क्रीन देख सकते हैं, उसके बाद से एटलीस्ट 20 सेकेंड के लिए स्क्रीन से नज़र हटा करके 20 फीट की दूरी को देखना है। 20 सेकेंड के लिए 20 फीट की दूरी को देख लीजिए और फिर अपने काम पे लग जाइए, अगर बहुत ज़रूरी काम है तो। ये 20-20 फार्मूला जो रहेगा आपकी आंखों को बचाएगा। ये, ये रामबाण है।
ये खाली नहीं जाएगा। ये उपाय अवश्य करें, आप भी करें, अपने बच्चों को भी बताएं, अपने फैमिली मेंबर्स को भी बताएं। ट्वेंटी ट्वेंटी फार्मूला बोलेंगे ये ट्वेंटी ट्वेंटी क्या है भाई? ट्वेंटी ट्वेंटी ये है कि आपने स्मार्टफोन लिया है, बीस मिनट तक उसको देख लीजिए, अत्य ज़्यादा से ज़्यादा बीस मिनट तक देख लीजिए। बीस मिनट के देखने के बाद से स्मार्टफोन को पर से नज़रें हटाइए और ट्वेंटी फीट दूर तक एटलीस्ट ट्वेंटी सेकेंड तक देखिए। ट्वेंटी फीट दूर तक एटलीस्ट ट्वेंटी सेकेंड तक देखिए और उसके बाद से थोड़ी पलकें झपका लीजिए और फिर अपने काम पे लग जाइए। ये कोई बहुत मुश्किल नहीं है। और मुझे लग रहा है कि अपनी आंखों को बचाने के लिए इससे आसान तो कोई तरीका हो ही नहीं सकता है। इसलिए ये ट्वेंटी ट्वेंटी फार्मूला हमें अपनाना पड़ेगा। इस ट्वेंटी ट्वेंटी फार्मूला को हमें इम्प्लीमेंट करना ही पड़ेगा। घर के सभी मेंबर्स को ये बताना ही पड़ेगा ट्वेंटी ट्वेंटी फार्मूला क्या है और इससे किस तरीके से हमें आंखों की समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है, क्योंकि मोबाइल से तो हम छुटकारा हो ही नहीं पाते हैं। लैपटॉप और कंप्यूटर तो हमारी जीवन में कुछ इस तरीके से समा गए हैं कि इनके बिना हमारा कोई काम ही नहीं चलता है। कोई बात नहीं, हम भी अपने आप को ढाल रहे हैं, लेकिन अपने शरीर का भी तो ध्यान रखना है। ये आंखें रहेंगी तभी लैपटॉप चला सकते हैं, तभी पाम टॉप चला सकते हैं, तभी टैब चला सकते हैं। ये आंखें रहेंगी तभी कंप्यूटर यूज कर सकते हैं, और ये आंखें रहेंगी तभी ये स्मार्टफोन का मज़ा ले सकते हैं। कहीं आंखें चली गई तो स्मार्टफोन तो दूर की बात रही, सारी स्मार्टनेस निकल जाएगी। चल चलने के लिए हाथ में डंडे लेने पड़ेंगे और आह आह करके चलना पड़ेगा। जीवन जो है नरक से भी बदतर हो जाएगा। इसलिए आंखों को तो बचाना ही पड़ेगा। और आंखों को बचाने के लिए हमने अभी तक जो कुछ भी बताया है, अपना जो भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट है उसका ब्राइटनेस ठीक रखना है, अंधेरे में भूल करके भी नहीं देखना है, ट्वेंटी मिनट से ज़्यादा एट ए टाइम नहीं देखना है, पलकें अपनी बीच बीच में झपकाती रहनी है, ट्वेंटी ट्वेंटी फार्मूला को फॉलो करना है। भगवान करें हम सब कंप्यूटर, लैपटॉप, स्मार्टफोन लंबे समय तक यूज भी करते रहें और इसका हमारे स्वास्थ्य पर भी कोई बुरा प्रभाव ना पड़े।
ऐसी हम कामना करते हैं। अंधेरे में मोबाइल का इस्तेमाल क्यों नहीं करना चाहिए ये जान लीजिए। बहुत सी बार ऐसा होता है कि हम अपने काम की धुन में या टाइम पास करने के लिए मोबाइल का अंधेरे में ही इस्तेमाल करने लग जाते हैं। अगर आप भी रात में स्मार्टफोन का इस्तेमाल करते हैं तो आपको बता दें कि आपकी आंखों के लिए ये बहुत ही डेंजरस साबित हो सकता है। शोध के मुताबिक अगर कोई स्मार्टफोन यूजर रात में बिस्तर पर लेटकर 30 मिनट तक अपनी आंखों के फ़ोन की स्क्रीन पर जमाए रखता है, सो बेड पर लेटते ही हैं रात में, अगर 30 मिनट तक अपनी आंखें फ़ोन की स्क्रीन पर जमाए रखते हैं, वहाँ से इधर उधर नहीं हिलाते हैं, तो वो अंधेपन का शिकार हो सकता है। इस विषय में एक्सपर्ट्स डॉक्टर का कहना है कि यदि आप स्मार्टफोन का इस्तेमाल रात में यानी अंधेरे में करते हैं तो उसकी स्क्रीन ब्राइटनेस बहुत कम रखें या डार्क बना लें, लाइट ऑन कर लें। ऐसा करके आप अपनी आंखों की सुरक्षा कर सकते हैं। अंधेरे में फ़ोन का इस्तेमाल करने से नुकसान क्या होता है? अंधेरे में स्मार्टफोन का इस्तेमाल करने से शरीर में मेलाटोनिन का लेवल कम हो जाता है। इसकी कमी के कारण रोग प्रतिरोधक क्षमता भी कम पड़ जाती है, तनाव हो जाता है, थकान और साथ में याददाश्त कमज़ोर होने की समस्या बढ़ जाती है। आजकल लोग फटाफट चीज़ें भूल जाते हैं। अगर आप रात में यानी अंधेरे में स्मार्टफोन का इस्तेमाल 30 मिनट से ज़्यादा के लिए कर रहे हैं तो आपकी आंखें सूखने लगती है, जिसकी वजह से रेटिना पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। साथ ही दिमाग पर भी इसका अत्यधिक बुरा असर होता है। इसलिए हमें कभी भी रात में अंधेरे में स्मार्टफोन का इस्तेमाल नहीं करना है। जिस तरह पढ़ाई करने के लिए रोशनी की ज़रूरत पड़ती है, उसी तरह अगर आप स्मार्टफोन में कोई काम कर ही रहे हैं या कुछ भी ऐसा कर रहे हैं जो मोबाइल की स्क्रीन आपकी आंखों के संपर्क में आ रही है, तो अपने आसपास लाइट अवश्य रखें। मतलब जब भी रात में स्मार्टफोन का इस्तेमाल करना है तो आप लाइट ज़रूर जलाएं, अंधेरे में नहीं यूज करना है। अब तो आपको पता चल गया होगा कि हमें अंधेरे में स्मार्टफोन का उपयोग क्यों नहीं करना चाहिए और अंधेरे में मोबाइल का इस्तेमाल करने से क्या नुकसान हो सकते हैं। इसलिए अंधेरे में फ़ोन का इस्तेमाल करने से बचें ताकि आप अपनी आंखों को सुरक्षित रख सकें। इस ब्यूटीफुल वर्ल्ड को, इस सुंदर और सजीली दुनिया को लंबे समय तक आप देख सकें और इस शरीर का सदुपयोग कर सकें। आंखें रहेंगी तो बहुत मोबाइल आएंगे, बहुत कंप्यूटर आएंगे, बहुत स्मार्टफोन आएंगे। आंखें रहेंगी तो उसके अलावे भी, मोबाइल फ़ोन के अलावे भी बहुत से आनंद है जिसका हम भोग करते रहेंगे। और अगर आंखें ही चली गई तो न घर के रहेंगे न घाट के रहेंगे। इसलिए आँखों को बचाना है। आप अपने आप को भी ध्यान दें, अपने घर परिवार को भी समझाएं। हमें कंप्यूटर, लैपटॉप, स्मार्टफोन यूज तो करना है, लेकिन कुछ इस तरीके से यूज करना है कि हम उसको लंबे समय तक बिना किसी नुकसान पहुंचाए अपने आप को यूज कर सकें। स्वस्थ रहें, तंदुरुस्त रहें। ये हमारा जो चैनल है SGKG studies, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने सब्सक्राइब भी कर दिया है, लाइक भी बढ़ते जा रहे हैं। कुछ कमेंट की कमी है, अगर कुछ मन में है तो कमेंट बॉक्स में भी डालें। हमारा ये दूसरा यूट्यूब चैनल SGKG2.22, इसको भी आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए रोचक ज्ञान।